अक्सर जब हम बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर्स हमें खाने के लिए कई तरह के रंग बिरंगे capsules लिख देते हैं और इन capsules को खरीद कर हम खाना भी शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी इन capsules के कवर्स पर ध्यान दिया है कि आखिर ये कवर्स किस चीज़ से बने हुए होते हैं? वैसे देखने में तो ये प्लास्टिक के बने हुए लगते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि प्लास्टिक को हमारी बॉडी डिसॉल्व नहीं कर सकती और अगर ये कवर्स प्लास्टिक के बनने लगे तो लोग इन्हें खाकर ठीक होने की जगह और भी ज्यादा बीमार पड़ने लगेंगे। दरअसल इन capsules के कवर्स को मेनली दो तरीकों से बनाया जाता है। पहला एनिमल प्रोटीन यानी जिलेटिन का यूज करके और दूसरा है प्लांट फाइबर्स यानी सेल्यूलोज का यूज करके। और इन दोनों ही तरह के capsules के कवर्स ह्यूमन बॉडी में आसानी से डिसॉल्व हो जाते हैं। लेकिन फिर भी ज्यादातर मेडिसिन्स बनाने वाली कंपनियां capsules के कवर्स को बनाने के लिए जिलेटिन का ही यूज करती हैं, क्योंकि जिलेटिन का यूज करके कवर्स को बनाने की प्रक्रिया सेल्यूलोज को यूज करके इन कवर्स को बनाने की प्रक्रिया से आसान होती है। यानी कि ज्यादातर जो आम capsules हम यूज करते हैं इन कवर्स को जिलेटिन से बनाया जाता है और इसके लिए जानवरों के स्किन, बोन्स और टिश्यूज को एसिडिक सॉल्यूशन में बॉईल किया जाता है और फिर फाइनली इस सॉल्यूशन से जिलेटिन को एक्सट्रैक्ट किया जाता है और फिर इसी जिलेटिन का यूज इन capsules के कवर्स को बनाने में किया जाता है। इसीलिए इस तरह के capsules नॉनवेज capsules की कैटेगरी में आते हैं। और अगर बात की जाए वेज capsules की कैटेगरी में आने वाले capsules की, तो इन capsules के कवर्स को प्लांट सेल्यूलोज का यूज करके बनाया जाता है। लेकिन ये प्रोसेस थोड़ा कॉस्टली और कॉम्प्लेक्स होने की वजह से इस तरह के capsules का निर्माण बहुत बड़े स्तर पर नहीं किया जाता। इसलिए मार्केट में ज्यादातर जो capsules आते हैं उनका cover Gelatin से बना हुआ होता है। तो दोस्तों, ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप इस video को लाइक और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।